नमस्कार, दूरदर्शन के आज के इस कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ विपिन बनियाल। दर्शकों, आज सहकारिता विषय को हम इस कार्यक्रम में चर्चा के लिए लेंगे। हम जानने की कोशिश करेंगे कि UTTARAKHAND में जो सहकारिता का जो एक आंदोलन है, जो सहकारिता का एक कार्यक्रम है, वो किस दिशा में आगे बढ़ रहा है, कितनी उपलब्धियां अभी तक खाते में दर्ज हुई हैं, क्या संभावनाएं हैं, भविष्य की क्या योजनाएं हैं, तमाम सारी बातें हम आज के इस कार्यक्रम में करेंगे। और इस कार्यक्रम में चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं UTTARAKHAND राज्य सहकारी संघ के अध्यक्ष श्री बृजभूषण गैरोला। गैरोला जी, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद विपिन जी।
गैरोला जी, जैसे हम जानते हैं कि सहकारिता यानी कि समाज के सारे वर्गों की मिली जुली एक कोशिश जिससे कि एक आम आदमी का भला हो, सामूहिक प्रयास यानी सहकारिता का जो मोटे मोटे शब्दों में हम अगर समझने की कोशिश करें, लेकिन चूंकि आप इस सहकारी संघ के अध्यक्ष हैं, हम जानना चाहेंगे कि UTTARAKHAND में जो सहकारिता का आंदोलन है, जो सहकारिता के कार्यक्रम है, वो क्या है, उस पर एक प्रकाश आप डालें।
जी। विपिन जी, जैसा आपने कहा है कि सहयोग, सहकार और सहयोग आपस के समाज के लोगों के द्वारा जब सहकारिता कोई विभाग नहीं होता था हमारे देश में पहले से ही, बहुत पहले से ही लोग आपस में, जो भी हमारे ग्रामीण परिवेश के लोग थे, एक दूसरे के सहयोग से ही अपने समाज का काम करते थे।
जी, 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 जी।
ब्रिटिश काल में 1904 में हमारे यहाँ देश में 1904 में सहकारिता पे काम शुरू हुआ और 1932 में सांगली में, महाराष्ट्र में माधवराव गोडबोले थे, उन्होंने पहली बार अर्बन कोऑपरेटिव बैंक की स्थापना की।
जी। जी। जी।
और कहते ना वसुधैव कुटुंब, सब लोगों का सहयोग, क्योंकि पहले क्या होता था कि ग्रामीण क्षेत्रों में आपने देखा कि ग्रामीण भारत में या शहरों में कहीं भी किस जो किसान जो काम करने वाला जो होता था वो साहूकारों के चंगुल में फंस जाता था।
बिल्कुल।
और साहूकारों के उसमें होता था कि वो ऋण लेता था और वो दे नहीं पाता था और वो एक तरह से बंधुआ मजदूर होता, पीढ़ी दर पीढ़ी हो जाता था। तो इसीलिए सहकारिता की भावना, सहकारिता का जो कंसेप्ट जो बना किया गया कि भाई सब लोगों का जो हमारे ग्रामीण के खेती किसानी के जो लोग हैं, जिससे वो अपने स्वावलंबी बन सकें, इसलिए सहकारिता का शुरुआत की गई।
जी। जी।
पूरे देश में विपिन जी, पूरे देश में लगभग 6 लाख सहकारी समितियां हैं और 21 करोड़ के लगभग लोग इस सहकारिता से हमारे देश में जुड़े हुए हैं।
जी। जुड़े हुए।
बहुत बड़ा बहुत बड़ा हुआ है।
बहुत बड़ा। जी।
और अमेरिका में तो 40 परसेंट, कई कंट्रियों में चालीस, उसमें तो अमेरिका में तो 40 प्रतिशत लोग सहकारिता से जुड़े हुए हैं।
जी।
तो ये बहुत बड़ा सहकारिता का तो बहुत बड़ा काम है।
बहुत बड़ा।
धीरे जब देश आज़ाद हो गया, उसके बाद जब निर्वाचित सरकारें आई तो उसके बाद उन्होंने सहकारिता का एक बहुत बड़ा मंत्रालय भारत सरकार में, कृषि सहकारिता मंत्रालय, स्टेटों में भी सहकारिता का ये हुआ।
जी।
आज जो हम सहकारिता के जो उत्तरांचल के UTTARAKHAND का जो हमारा सहकारिता का है, यहाँ पर सहकारिता बैंकिंग और नॉन बैंकिंग, बैंकिंग का एक ढांचा जिसे कहते हैं, उसमें मिनी बैंक नीचे की इकाई हो गई, डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक हो गया और स्टेट में स्टेट कोऑपरेटिव बैंक हो गया, ये हो गया।
जी। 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 जी।
और जो जो सहकारिता जो समितियां हमारी हैं उसमें पैक्स हो गई, छोटी प्राइमरी सोसाइटी हो गई, प्राइमरी सोसाइटी के बाद जिला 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 क्रय विक्रय समितियां हो गई, डीसीडीएफ जिसे जिसे जी हाँ जिसे डीसीडीएफ कहते हैं।
जी। जी। मतलब मोर मो जी।
और स्टेट में शीर्ष संस्थाओं में जैसे यूसीएफ UTTARAKHAND कोऑपरेटिव फेडरेशन हो गया, अपना ये क्या कहते हैं बैंक तो अलग हो गया, ये नॉन बैंकिंग की बात कर रहा हूँ मैं, और इसके साथ जैसे रेशम फेडरेशन हो गया, ऐसी शीर्ष संस्थाएं हमारी जो दो चार शीर्ष संस्थाएं हैं उनके द्वारा ये यहाँ पर काम किया जा रहा है।
फेडरेशन। UTTARAKHAND बैंक। जी जी जी।
UTTARAKHAND राज्य सहकारी संघ उत्तर प्रदेश में पीसीएफ था और 2000 जब स्टेट बना तो 2002 में UTTARAKHAND अपना राज्य सहकारी संघ अस्तित्व में आया, इसका रजिस्ट्रेशन हुआ और इसका बाईलॉज बना, इसकी क्या एक्टिविटीज होंगी, और मात्र मैं कह रहा हूँ बारह हज़ार की पूंजी से ये शुरू हुआ था।
जी। जी। जी।
और आज आज की डेट पे हम लोग जो हैं लगभग साढ़े पाँच करोड़ रुपए का हमको प्रॉफिट साल भर में हो रहा है।
जी जी।
तो ये सहकारी संघ के द्वारा धीरे धीरे डे बाय डे इसको आगे हमने बढ़ाने का प्रयास किया है।
प्रयास किया।
जी।
जैसे आपसे बातचीत से हमने समझा कि सहकारिता एक भावना है और उसके बाद उसके साथ सरकार जुड़ी, उसके साथ तमाम उसका सरकारीकरण और वो सारी चीज़ें हुई।
हाँ जी। जी जी जी।
राज्य सहकारी संघ UTTARAKHAND में किस तरीके से काम कर रहा है?
जी जी।
जैसे आप जाहिर तौर पर आप सहकारी समितियों का गठन करते तो एक तो कितनी सहकारी समितियां आपकी हैं इस समय पूरे UTTARAKHAND में, और उनकी जो एक वर्किंग है उसको हम थोड़ा समझना चाहेंगे इस कार्यक्रम में।
जी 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 जी। देखिए UTTARAKHAND में लगभग छः सौ बहत्तर के लगभग सहकारी समितियां हैं, उसमें सभी आगे हैं, उसमें कोऑपरेटिव की जो भी कोऑपरेटिव से जुड़े हुए हैं वो उसमें आगे हैं।
जी। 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 जिन्हें पैक्स पैक्स हम कहते हैं ना।
पैक्स जिन्हें कहेंगे वो लगभग छः सौ बहत्तर के लगभग हैं।
जी। जी।
और अब ये हो रहा है कि लगभग 600 हर न्याय पंचायत का एक सहकारी समिति हो, 670 के लगभग पे बीच पर प्रस्तावित है कि ये होंगी।
जी। जी।
और आज तो बहुत आज तो बहुत अच्छा दिन भी है कि जितनी भी हमारी सोसाइटीज़ हैं, सहकारी समितियां हैं, उनका माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा और हमारे कोऑपरेटिव मंत्री जी के द्वारा आज उसका क्या कहते हैं कंप्यूटरीकरण किया जा रहा है, तो उससे जोड़ा जा रहा है, जिससे हर काम में ट्रांसपेरेंसी बनी रही है।
अच्छा। जी। बनी रहेगी।
अब सहकारी समितियों का काम तो बहुत बड़ा काम है उनका, उन समितियों के बहुत सी समितियां तो बहुत अच्छी हैं जैसे मैदानी क्षेत्रों में, लेकिन पर्वतीय क्षेत्रों में कई समितियां ऐसी हैं या मिनी बैंक है, उनकी स्थिति बहुत ख़राब है, सिक यूनिट का ही है, उनको हमको स्वावलंबी बनाना है, वो अपने पैरों में खड़ा हो सके, ये हो सके।
जी। जी। जी।
अब सहकारी समितियों का जो अब ये हम लोगों के द्वारा जो हम धान का, जैसे हमारी समितियाँ हैं, हम भारत सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा जो समर्थन मूल्य पर धान का, गेहूँ का जो हम क्रय हम लोग अपने केंद्रों के द्वारा करते हैं। इन समितियों के माध्यम से जो हमारे क्रय हैं, क्रय केंद्र बने हुए हैं और ज़्यादा ऊधम सिंह नगर हरिद्वार डिस्ट्रिक्ट में होता है और थोड़ा नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में और अपना देहरादून ज़िले में बहुत सीमित उसमें होता है। तो हम लोग, जैसे मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ कि हमने पिछली बार लगभग धान का जो हमने क्रय किया, लगभग पौने नौ, पौने नौ लाख कुंटल हमने धान का क्रय किया।
जी।
और अभी इस कोरोना कोरोना का जो इस समय बहुत काल में स्थितियाँ बहुत ख़राब थी, हमारे पास बहुत दिक्कतें थी, तब भी हमने अभी गेहूँ का हमने लगभग ढाई लाख कुंटल हमने क्रय किया है, किसानों से किया है। और सरकार के द्वारा, माननीय मुख्यमंत्री जी का भी, कि सरकार के द्वारा हमको 48 घंटे के अंदर अपने किसानों का भुगतान करना होता है तत्काल। तो हम, हमें खाद्य विभाग से पैसा आता है, सरकार के द्वारा आता है और हमारे द्वारा जो है वो किसानों को उसको जाता है, किसानों को जाता है। तो 48 घंटे के अंदर हम लोगों का ये किया जाता है। तो ये हमने ये किया है। साथ साथ विपिन जी, हमारा जो राज्य सहकारी संघ, मैंने कहा ना कि हमने बहुत 2002 में इसकी स्थापना थी, हमारे गोदाम है लगभग नब्बे हज़ार मीट्रिक टन के हमारे गोदाम वेयर हाउस UTTARAKHAND में हैं। उन गोदामों का किराया जो आता है, बहुत से आता है, उसके द्वारा भी हमारा एक आय का स्रोत है।
जी।
इफ्को, इफ्को एक देश की बहुत शीर्ष सहकारी संस्था है, वर्ल्ड की है, वर्ल्ड में उसका नाम है, जिसका लगभग एक हज़ार करोड़ से ज़्यादा तो उनका प्रॉफिट होता है। इफ्को के द्वारा जो हमको खाद बीज जो फर्टिलाइजर दिया जाता है, वो किया जाता है, उसके द्वारा हम लोग उसका किसानों को देते हैं अपनी समितियों के माध्यम से, वो जाता है अच्छी क्वालिटी का उसका जाता है, जिससे किसानों को प्रोडक्शन में, उत्पादन में उसका वो किया जाता है। साथ साथ हमारा UTTARAKHAND राज्य सहकारी संघ का 1954 की रानीखेत में कोऑपरेटिव ड्रग फैक्ट्री है और वो ड्रग फैक्ट्री बहुत पुरानी, ब्रिटिश काल के समय से पहले से उसमें था, लेकिन वो धीरे धीरे उसमें सी डी एफ या पी सी एफ का उत्तर प्रदेश के समय पी सी एफ था तो उस समय से चलता रहा है। उस सी डी, उस कोऑपरेटिव ड्रग फैक्ट्री को जब मैं बना तो हमने उसमें उसकी कई मशीनों का, जैसे उसके मेंटेनेंस का था, वो मशीनों का मेंटेनेंस करवाया गया। वहाँ पर आयुर्वेदिक ड्रग्स बनती है और लगभग डेढ़ सौ से अधिक किस्म की दवाइयाँ वहाँ पर बनती हैं। वहाँ का त्रिशूल दंतमंजन, आपका च्यवनप्राश है, आपका ये गिलोय का चूर्ण है आदि, ऐसे ऐसे बहुत सी हमारी ये पंच महानारायण तेल है, ऐसे बहुत से डेढ़ सौ के लगभग हमारे जो प्रोडक्ट हैं वहाँ पर उसके द्वारा बनते हैं और पूरे देश में उनका अधिकांश स्टेटों में उनकी सप्लाई होती है।
जी।
होती है।
गरल जी, मैं ये पूछना चाह रहा था, जैसा आपने बताया कि मैदानी क्षेत्रों में बहुत अच्छी स्थितियाँ दिखती हैं, मतलब सहकारिता का जो चमकदार चेहरा है वो हमें मैदानी क्षेत्रों में ज़्यादा दिखता है।
जी। जी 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 जी।
क्या वजह, एक तो भौगोलिक स्थितियाँ भी हैं पहाड़ की, क्या क्या वजह मानते हैं आप, क्या मानते हैं कि वहाँ पे भी सहकारिता में उतनी शानदार स्थितियाँ नहीं बन पाई हैं जितनी होनी चाहिए थी?
हाँ जी हाँ जी हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ नहीं, बिल्कुल निश्चित तौर पर देखिए, फेडरेशन का मैं जहाँ तक सवाल कहता हूँ कि अभी तक तो उसका मैदानी क्षेत्रों में था, लेकिन अब हमारे द्वारा और सरकार के द्वारा ये प्रयास किया जा रहा है कि जो हमारे एक्टिविटीज हो वो पर्वतीय क्षेत्रों में भी हो। अब माना हमने ड्रग फैक्ट्री के लिए हमारा जैसे हमारा रानीखेत का उसके सिस्टम कंसर्न में खिरसू में प्रस्तावित है, अभी भूमि का चयन का चल रहा है, भूमि हो हमारे पास हो जाए हम उसमें करेंगे।
जी।
हमने उसमें कहा कि जो वहाँ का किसान है, जो हमारा किसान है वहाँ पर वो मेडिसिन प्लांट जो भी छुटपुट लगाता है उससे हम जो दवाइयाँ हर्बल के जो होंगे उनसे हम खरीदेंगे और खरीदेंगे उसका दवा का प्रयोग हम अपनी फैक्ट्री में करेंगे तो एक किसानों की आय भी बढ़ेगी, उनको बिचौलियों के, के पास जाना नहीं पड़ेगा और सीधे हम उनसे खरीद करके हम उनका पेमेंट करें और उसके बाद उनका अपनी उस दवाई का उपयोग हम अपनी फैक्ट्री में उसका उपयोग करेंगे।
जी।
ये इस व्यवस्था को हमारा सुधारने का है।
अच्छा गैरवाल जी, जैसे सहकारिता जैसा आपने बताया बहुत बड़ा ढांचा है और आपके विषय भी बहुत ज़्यादा हैं, जैसे आपकी बातचीत से भी लग रहा है और जो हमारी जानकारी में भी कि आप हर क्षेत्र में सहकारिता के अंदर ही छोटे-छोटे खेती किसानी में भी हैं आप और अपना बहुत सारी चीज़ों में है, जैसे आप ड्रग्स फैक्ट्री का भी बता रहे हैं, तमाम बहुत सारी योजनाएं आपकी भी हैं।
जी। हाँ जी। जी जी जी। हाँ जी जी जी। हाँ जी हाँ।
सहकारिता को बहुत प्रभावशाली तरीके से सामने लाने के लिए क्या ऐसा नहीं हो सकता था कि कुछ विषयों पर पहले पहले आप लोग प्राथमिक तौर पर फोकस करते हैं?
नहीं, हाँ, देखिए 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 हमने विपिन जी हमारा जो मेन प्रायोरिटी का हमारी प्राथमिकता में क्या है, देखिए अभी हमने फूड प्रोसीडिंग यूनिट हम लोग हल्द्वानी के पास हल्दू चौड़ है जहाँ पर सोयाबीन प्लांट होता था और सोयाबीन प्लांट तो आपका जानते हैं कि सत्तर अस्सी के दशक का बहुत बड़ा प्लांट था जिससे पूरा उसका एक पूरे उत्तर भारत में उसका नाम था, वो वाइंड अप हो गया, बंद हो गया था।
जी।
अब हमने उस स्थान पर वहाँ पर हम लोग फूड प्रोसेसिंग का यूनिट हम लोग वहाँ पर लगा रहे हैं। नाबार्ड के द्वारा के द्वारा हमने उसका पूरा डीपीआर वगैरह करके कर दिया, तैयार कर दिया और जल्दी उसका श्री गणेश हम उसका शुभारंभ करने वाले हैं।
जी।
और फूड प्रोसेसिंग का यूनिट जो हमारे लगेगी वो काफ़ी अच्छी होगी, क्योंकि हमने आसपास में आड़ू से लेकर के आपका टमाटर से लेकर के आपका जो भी फ्रूट्स वहाँ पर सेब होता है काफ़ी बड़ी मात्रा में होता है। हम डायरेक्ट किसानों से लेकर के उसका उसका हम लोग प्रोसेसिंग कर करके उसका ब्रांडिंग कर करके हम लोग उसका करेंगे। ऐसे ही फूड प्रोसेसिंग का हम एक यूनिट हमारा उत्तरकाशी ज़िले के नौगांव में हम लोग वहाँ पे ज़मीन देखने गए थे, अभी ज़मीन हम क्रय करने वाले हैं, वहाँ पर भी एक, एक हम छोटी यूनिट पर्वतीय क्षेत्र में लगाना चाह रहे हैं।
जी।
यह यह हमारे लिए हमारा प्रस्तावित है। और ऐसे ही अभी हमको एक टास्क मिला है यूसीएफ को, अभी हम लोग वहीं हल्दूचौड़ में मल्टी ग्रेन्स का हम लोग एक फ्लोर मिल भी लगाने वाले हैं, ये हमारे प्रस्तावित है। पर्वतीय क्षेत्रों का हमने उसमें मंडवा को मंडवा झंगोरा से लेकर अदर्स जो भी लोकल क्रॉप्स होती है उसको हम प्रोसेसिंग करके उसको वहाँ पर मिल में करके ब्रांडिंग करके उसको हम लोग उसका वो करेंगे, उसको बाहर देंगे। तो ये हमारा, क्योंकि स्थानीय जो स्थानीय किसानों के लिए, ऐसे हम चंबा में भी फूड प्रोसेसिंग के लिए हमने वहाँ के अपने विधायक हैं धन सिंह जी नेगी जी, उन्होंने भी हमसे कहा था कि आप हम आए, तो हमने वहाँ पे भी चंबा में भी हम ऐसी छोटी फूड प्रोसेसिंग बनाना चाहते हैं। कोल्ड स्टोरेज का है, कोल्ड स्टोर का जैसे हमने कहा था मलेथा में हम लोग चाह रहे हैं अभी, उस पर भी हमारा प्रस्ताव भी था कि कोल्ड स्टोर भी हमारा होना चाहिए।
जी।
तो और साथ साथ अभी हमारा UTTARAKHAND कोऑपरेटिव फेडरेशन, हम तो मार्केटिंग सब कुछ कर सकते हैं।
जी।
अभी हमारे हमने बद्रीनाथ हाईवे पे रतोड़ा के रतोड़ा है रुद्रप्रयाग ज़िले में, और गोलतीर गौचर से पहले आप लोगों ने देखा होगा, वहाँ पर हम लोग एक बड़ा होटल भी हम वहाँ पर बना रहे हैं।
जी। जी।
काफ़ी बड़ा होटल हमारा, बहुत जल्दी उसका मे भी वो सितंबर से हम उसका उसका शुरुआत उसके होटल के काम कंस्ट्रक्शन का शुरू करवा देंगे। तो ये हमारे एक, एक
वो होटल का जो रहेगा वो क्या टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से?
जी टूरिज्म टूरिस्ट तीर्थ यात्री जो आता है हमारा, टूरिज्म तीर्थयात्री जो भी आता है, तो तीर्थयात्री भी आता है, टूरिस्ट टूरिस्ट भी आता है, तो उसको वहाँ पर एक एक आय का स्रोत का हमारा एक हमारा एक बन जाएगा।
जी। जी।
क्योंकि अभी आय के स्रोत में हमारा होता क्या है कि हम लोगों को जैसे हमारे गोदाम है, वेयर हाउस है, वो किराए पे चढ़ते हैं, उससे हमको मुनाफा मिलता है। फूड ये हमारी ड्रग फैक्ट्री है जो जिनके द्वारा जो एजेंट के द्वारा जो दवाई जाती है उसका लाभांश हमको मिलता है, उससे हम लोगों का अपना चलता है। इफ्को में हमारा लगभग उनतीस करोड़ रुपया हमारा शेयर वहाँ पर है, तो उसका बीस परसेंट हमको डिविडेंड मिलता है, लाभांश मिलता है। और हमने अपनी जो मैं कह रहा हूँ जो हमारी सोसाइटी है, जैसे UTTARAKHAND कोऑपरेटिव फेडरेशन की चौंसठ समितियाँ हैं जो हैं, जिनसे हमारे डेलीगेट चुन के आते हैं आते हैं, उन समितियों में भी हम लोग उनका अंशदान हमारे पास होता है, हमने उनको अपना प्रॉफिट का उनको 20 परसेंट हम उनको लाभांश हम उनको देते हैं, जिससे उनकी स्थिति भी बहुत अच्छी बनी रहे।
जी। जी। जी।
तो ये हमारा ये है। अब जैसे अपना दीनदयाल कृषि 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 कल्याण योजना है, है तो अभी सरकार के हाँ लोन का है, तो पहले एक लाख रुपए का था, तो ये तो हालांकि कोऑपरेटिव बैंक दे रहे हैं, लेकिन मैं कोऑपरेटिव का विषय है तो मैं इसको बता रहा हूँ।
जिसमें आप लोन लोन दे रहे हैं किसानों जी।
तो अब तीन लाख रुपए का हम उसको लोन उसको उसमें दे रहे हैं जीरो परसेंट पे किसानों को जो है।
दे रहे हैं।
तो ये विशेष करके जो छोटे किसान हैं, सीमांत किसान है, पर्वत क्षेत्र के किसान है, उसको लाभ मिलेगा।
जैसे आपने जैसे आपने बताया गैरोलॉजी ना, जैसे आपका नॉन बैंकिंग वाला कोऑपरेटिव में ही बैंकिंग और नॉन बैंकिंग जो आपकी दो, जैसे एक राज्य सहकारी बैंक वो भी एक बड़े लेवल पे काम करता है, तो दोनों के तालमेल की क्या व्यवस्था रहती है आपकी?
जी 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 हाँ जी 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 हाँ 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 बहुत बड़ा लेवल पर काम करता है। देखिए तालमेल तो देखिए तालमेल तो देखिए सहकारिता का जब कोई आता है तो सब लोग बैठ के विचार विमर्श तो करते ही हैं, लेकिन लोन का जो संबंध है या जो भी सरकार की जो योजना है वो बैंक के माध्यम से किसानों को दी जाती है और बैंक उसमें अपना सहयोग भी करते हैं।
जी।
अभी यहाँ पर दस, दस स्टेट कोऑपरेटिव बैंक हो गया और दस बैंक डीसीबी है, दस दस डीसीबी यहाँ पर अभी हमारे प्रेजेंट है और ऐसे मिनी बैंक नीचे से इकाई हो गई है।
डिस्ट्रिक्ट में
तो उसमें सबसे बड़ी चीज़ है कि ये देखा गया है कि ये कोऑपरेटिव का, कोऑपरेटिव बैंक का क्या है, आज आरबीआई के ठीक है उसके गाइडलाइन पे हम लोग चलते हैं, लेकिन कोऑपरेटिव बैंक का यही है कि स्थानीय लोगों को, जो किसान है या स्थानीय जो भी व्यक्ति है, उसको वहाँ पर कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े।
ना करना।
आप जा रहे हैं इजी अप्रोच इजी गोइंग, आपका काम वहाँ पर सरलता से आपका काम हो जाए, वहाँ पर किसी को कोई परेशानी ना हो। तो कोऑपरेटिव का यही है। तो कोऑपरेटिव बैंक की स्थापना इसीलिए की गई थी। मैंने कहा ना कि 1932 में सांगली में अर्बन कोऑपरेटिव बैंक की स्थापना हुई थी। तो हाँ जी हाँ हाँ मैं आपका विषय कि अभी मैंने पिछले अभी कोरोना काल से पहले हमने अपने बोर्ड की बैठक में हम जो भी निर्णय लेते हैं सामूहिक निर्णय लेते हैं, और मेरा बोर्ड होता है, मेरे डायरेक्टर्स होते हैं, हम उसमें उसके द्वारा हम निर्णय लेते हैं।
कोड कोटद्वार में एक होम्योपैथी प्लांट का भी आपका एक विषय है।
और बड़े स्तर पे कोई बहुत बड़ा पॉलिसी मैटर का तो कई उसमें हम लोगों का एजीएम साल भर में होती है, उस पर हम लोग करते हैं। हमने क्योंकि होम्योपैथी की भी पूरे दवा के भी पूरे देश में और विदेशों में बड़ी मांग पड़ रही है, उसका भी अच्छा अच्छा फ़ायदा भी पेशेंट को मिलता है।
जी।
हमने क्योंकि अभी हमने उसमें रिसर्च किया, ढूंढा, तो केरला में एक अकेली कोऑपरेटिव की ड्रग फैक्ट्री है, अकेली। तो हमने भी सोचा कि हम भी UTTARAKHAND में ये नंबर दूसरी फैक्ट्री जो है हम इसको शुरू करना चाह रहे हैं। तो इसके लिए भी हमने पूरा प्लान कर दिया है। और कोटद्वार में हमारे पास अपना इंडस्ट्रियल एरिया में हमारे पास अपने पास जगह भी है और हमारे वेयर हाउस भी हैं, तो वहाँ पर स्पेस हमारे पास है। तो वहाँ पर हम लोग होम्योपैथी की ड्रग फैक्ट्री हम लोग जल्द की भी शुरुआत हम लोग कर रहे हैं, उसकी प्रक्रिया में हम लोग लगे हैं। तो उसके जो रजिस्ट्रेशन का है, क्या प्रक्रिया है, उसके लिए क्या हो सकता है। और मैं खुद दो तीन बार कोटद्वार होके आ, आ गया हूँ और उसका पूरा हमारे जो इंजीनियर्स हैं उन्होंने उसका पूरा देख लिया कि भवन का कैसे बनेगा, क्या बनेगा, उसके लिए क्या होगा, लैब कहाँ बनेगी। तो ये हमारा वो है। ऐसे ड्रग फैक्ट्रियों में भी है, हमने अपनी जगह लैब बनवाई है, लैब लैब बहुत अच्छी बनाई है, बाकायदा माइक्रोबायोलॉजिस्ट वहाँ पर नियुक्त होता है, केमिस्ट होता है, वो सबको देख करके करता है। दवाओं की क्वालिटी का विशेष करके ध्यान रखा जाता है कि दवा की क्वालिटी बहुत अच्छी रहे, गुणवत्ता उसकी बहुत अच्छी रहे। तो ये हम लोगों का विशेष लॉन्ग टर्म के लिए तो अच्छा। दूसरा, अभी हम लोगों ने जैसे मैंने कहा कि मल्टीग्रेन्स का तो फ्लोर मिल हमारा आगे हमारे को मिला है कि हम लोग इस पर करेंगे। साथ साथ हमने कहा कि हम लोग कलेक्शन सेंटर जो विषय पर्वतीय क्षेत्रों का है, पर्वतीय क्षेत्रों में बहुत उत्पादन होता है, कई चीज़ों का उत्पादन होता है, लेकिन वो उसका सही ढंग से मार्केटिंग नहीं हो पाती है। तो हम लोग भी ये चाह रहे हैं कि हम लोग कलेक्शन सेंटर हम लोग कई जनपदों में, कई शहरों में हम लोग कलेक्शन सेंटर बनाएंगे। वहाँ पर लोकल क्रॉप से लेकर के कुछ फ्रूट्स हैं उनको लेकर के हम लोग एक करने वाले हैं। और हल्द्वानी और देहरादून में हम अपना विपणन केंद्र बनाएंगे, बहुत बड़ा, जैसे मॉल कह लीजिए या विपणन केंद्र कह लीजिए, जो आएगा वहाँ से और ब्रांडिंग करके हम उसको बाहर भी हम उसका भेज सकते हैं। तो ये हमारा ये प्रस्ताव, जैसे सुविधा हो गया या अपना बाजार हो गया तो आता है ना, कंज्यूमर की कमी नहीं है, उपभोक्ताओं की कोई कमी नहीं है विपिन जी, उपभोक्ता बहुत है, लोग चाहता है।
अच्छा, कलेक्शन सेंटर की जो आप बात कर रहे हैं, वास्तव में इसमें बातचीत तो बहुत ज़्यादा हुई, लेकिन वैसे काम जैसे हम एक आम आदमी जानता है कि मान लीजिए आपका चमोली रुद्रप्रयाग में माल्टा बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन वो माल्टा देहरादून तक नहीं पहुंच पाता।
जी जी जी। हाँ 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 जी हाँ जी हाँ जी हाँ। हाँ देखिए देखिए माल्टा का आज तक क्या होता था कि माल्टा का और सेब का शुरुआती दौर पे हिल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के द्वारा होता था। पर्वतीय विकास निगम जब 71 में बना था उसके द्वारा ही होता था। बाद में गढ़वाल मंडल विकास निगम, कुमाऊं मंडल विकास निगम हो गया। वही माल्टा और सेब का समर्थन मूल्य के आधार पर वहाँ के इस किसानों से लेते थे। लेकिन अब लोगों के अंदर बहुत जागरूकता आ गई है। अब लोगों ने बागवानी की तरफ भी हमारी UTTARAKHAND सरकार के द्वारा बागवानी की तरफ बहुत ज़्यादा, बागवानी मिशन के द्वारा भी बहुत काम किया जा रहा है, लोगों को प्रोत्साहित किया जा रहा है और उसमें सरकार के द्वारा उनको पैसा भी दिया जा रहा है कि आप लीजिए, सब्सिडी लीजिए, आप उसमें आप लगाइए। तो धीरे धीरे नो डाउट कि आने वाले समय में हमारा UTTARAKHAND बागवानी के क्षेत्र में बहुत आगे बढ़ने वाला है। कैश क्रॉप, नकदी फसल का भी उत्पादन अब डे बाय डे लोग करेंगे। पलायन अब जैसे हमारे लगभग तीन लाख से अधिक लोग हमारे पलायन करके प्रवासी भाई हमारे आए हैं और जो बहुत छोटे छोटे आठ दस हज़ार पंद्रह हज़ार के उसमें नौकरी करते थे बाहरी प्रांतों में, आज वो यहाँ आए। अब उनको भी उनको भी हाथों में रोजगार हो तो हमारी सरकार के द्वारा यह है कि उनको स्वरोजगार के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं। सब जगह तो सरकारी नौकरी संभव नहीं है, लेकिन उनको स्वरोजगार के लिए हम लोग क्या करते हैं, तो मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना ये अभी की है, तो उसके द्वारा हम लोग उनके लिए क्या कर सकते हैं, तो उसके लिए भी सरकार की बहुत सी स्कीमें हैं, बहुत सी स्कीमें हैं।
जी। जी।
जैसे एमएसएमई के द्वारा भी बहुत सी योजनाएं हैं। आप लोगों ने देखा है कि बहुत बड़ा भारत सरकार माननीय प्रधानमंत्री जी ने बहुत बड़ी योजनाओं को उसका किया है कि उसका हम उपयोग क्या कर सकते हैं। तो ऐसे सीमांत क्षेत्रों के लिए कैटेगरीज बना दी गई हैं कि आप 25 लाख रुपया आप ले सकते हैं, तो 25 लाख रुपये में आपको आपको 25% सब्सिडी का है, 6 लाख रुपया आपको मिल जाएगा, एडवांस मिल जाएगा। ऐसे 20 लाख का है तो ऐसे 15 लाख का है।
गौरव जी, बस इस आखिरी सवाल मेरा आपसे ये होगा कि जैसे सहकारिता का एक विषय है, लेकिन मैं सारी बातचीत से ये भी निष्कर्ष निकाल रहा हूँ कि उसमें एक कृषि विभाग की भी एक बहुत भूमिका रहेगी, उसमें उद्यान की भी भूमिका रहेगी, तो ये एक तालमेल बेहतर बने उसके लिए क्या प्रयास हैं?
जी जी हाँ जी जी बिल्कुल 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 हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल हाँ। देखिए, कृषि और उद्यान और सहकारिता एक दूसरे के पूरक हैं और आपस में तालमेल करके ही हम लोग चलते हैं।
जी।
अगर सरकार ने कम्युनिटी का, हाँ देखिए, हाँ विभाग स्तर पे अलग होंगे, अब तो एक ही अम्ब्रेला में कई चीज़ें आनी चाहिए, अच्छा है, लेकिन जैसे अगर हम कम्युनिटी फार्मिंग की बात कर रहे हैं, अगर हम कम्युनिटी फार्मिंग की बात कर रहे हैं तो हमको उन क्षेत्रों का, उन गांवों का चयन भी करना है।
लेकिन विभाग के स्तर पे तो अलग-अलग है ना। जी।
अभी सरकार ने पिचानबे गांवों का के लिए कहा है कि इसमें हम लोग करेंगे करेंगे और छियानवे ग्रोथ सेंटर, माननीय मुख्यमंत्री जी ने कई बार आप लोगों के संज्ञान में है कि छियानवे ग्रोथ सेंटर हमारे हैं, अभी काम शुरुआत हो गई उनमें, उसमें सारी सुविधाएं दे दी गई हैं।
तो निश्चित तौर पर उन ग्रोथ सेंटरों से हमको लाभ तो उसको मिलेगा ही, किसानों को मिलेगा, और जो वहाँ पर हमारे जो स्थानीय लोग हैं, बेरोजगार हैं, उनके आय के स्रोत भी बढ़ेंगे और स्वावलंबी भी बनेंगे। तो ये सरकार का कंसेप्ट है कि किसान और सहकारिता हम सब लोग मिल करके खेती किसानी को आगे बढ़ाने के लिए हम लोग करें। और पहले पूरे स्टेट का रोड मैप, हम कहते हैं रोड मैप हमारे पास होना चाहिए, किस क्षेत्र में क्या उत्पादन होता है, क्या होता है, पशुओं के पशुओं का है, अब आंचल दूध का है, आंचल दूध है, दूध के द्वारा जो है अभी ये अपना क्या कहते हैं हफ्ते में दो दिन अपनी प्राइमरी के बच्चों को भी सरकार के द्वारा उनको दिया जा रहा है, सहकारिता विभाग के द्वारा दिया जा रहा है। और अपने आंगनबाड़ी के आंगनबाड़ी में जो छोटे बच्चे हैं हैं उनको भी उसको दूध दूध दिया जा रहा है। तो ये सरकार के द्वारा जैसे पशुधन प्रसार के लिए भी सरकार के द्वारा, सहकारिता विभाग के द्वारा काफ़ी प्रयास किया गया। उनको गाय भैंस जो भी उनको किसानों को जो लगाना चाहते हैं वो आप उसके लिए जाइए, आप अप्लाई करें और आपका उससे होगा। तो लोग अपने पैरों में खड़े होंगे।
जी।
और हम ये करें कि करने वाला चाहिए, करने वाला चाहिए, और ध्येय अगर पवित्र है और इच्छा शक्ति मजबूत है तो निश्चित तौर पर हम लोग उसमें सफलता पाएंगे, ये हमारा पूर्ण विश्वास है।
निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर। और जी। बिल्कुल। जी। गैरोला जी, आप आज इस कार्यक्रम में आए, आपने बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी और हमारे पे समय की कमी है, नहीं तो बहुत सारी बातों पर और हम अभी आगे बढ़ सकते थे।
जी जी जी।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे आज के इस कार्यक्रम में हमारे साथ श्री बृजभूषण गैरोला, जो कि UTTARAKHAND राज्य सहकारी संघ के अध्यक्ष हैं। इस कार्यक्रम में अगले सप्ताह फिर हम एक शख्सियत के साथ पेश होंगे आपकी खिदमत में। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।